क्यों कभी पवन सिंह ने अक्षरा के खिलाफ कुछ नहीं कहा? क्या राज था? क्या अक्षरा सही थी? क्या अक्षरा ने जितनी भी तोहमतें पवन सिंह पर लगाई थी वो सब कुछ सही था? आज जब भी अक्षरा की बात आती है, अक्षरा का नाम तक नहीं लेते हैं। फिर वो चाहे अक्षरा से रिलेटेड उनसे कोई भी सवाल आज तक क्यों नहीं किया गया हो, पवन सिंह ने अक्षरा का नाम भी नहीं लिया है। अक्षरा का नाम न लेने की वजह से ही आप समझ सकते हैं कि अक्षरा को नापसंद करने की उनके पास बहुत सी वजहें हैं। लेकिन आपको ये बता दें कि अक्षरा के इतने आरोपों पर कभी पवन सिंह ने कुछ नहीं कहा। इसके पीछे का कारण हमेशा लोग जानना चाहते थे, क्यों पवन सिंह हमेशा नो कमेंट कह के हर विवादों को शांत कर दिया है पवन सिंह ने। लेकिन क्या आपने कभी सोचा क्यों? क्योंकि भले ही अक्षरा ने जो कुछ भी किया, कभी भी अपने रिश्ते का छीहा लेदर नहीं करना चाहते थे पवन सिंह। पवन सिंह को जानने वाले लोग ये कहते हैं कि पवन सिंह जितने भोले हैं दिल के, जितने शांत हैं, अगर उन पर बन आती है या उनसे कोई भी दुश्मनी लेता है तो उसे भी वो बखूबी निभाते हैं। अक्षरा के लिए पवन सिंह ने हमेशा नो कमेंट कह के अगर विवादों को टाला भी है तो उसके पीछे का एक कारण ये रहा है कि वो अपने रिश्तों का छीहा लेदर नहीं करना चाहते थे। मीडिया में वो कभी भी अपने विवादों पर कुछ नहीं बोलते। अगर वो मीडिया में बोलते नज़र आए हैं तो जब भी पवन सिंह पर कुछ गलत रिपोर्ट बनी है या उन्हें कुरेदा गया है तो ही आकर उन्होंने कुछ लोगों को आगाह किया है। लेकिन पवन सिंह कभी अपने रिश्तों को, फिर वो चाहे उनकी पत्नी ज्योति का रिलेशन हो इन दिनों उनके साथ, फिर वो चाहे उनकी पहली पत्नी नीलम की आत्महत्या हो, या फिर अक्षरा सिंह का ये विवाद हो, या खेसारी का विवाद हो, या फिर उनके साथ मनोज मतलबी का विवाद हो, किसी भी विवाद पर पवन सिंह कभी कुछ नहीं बोले हैं। पवन सिंह को पता है कि उनकी ऑडियंस उनके लिए क्या है। वो क्लेरिफिकेशन इसलिए नहीं देते क्योंकि उन्हें अपने फैंस पर पूरा यकीन। साथ ही आपको यहाँ ये भी बता देते हैं कि अक्षरा और पवन सिंह के विवाद में हमेशा लोगों को लगा कि अब पवन सिंह बोलेंगे, अब पवन सिंह बोलेंगे। पवन सिंह से कहा भी गया, लेकिन पवन सिंह ने कभी कुछ नहीं कहा। इवन अपने दोस्त निशांत उज्जवल के साथ लाइव में आने के बाद भी पवन सिंह ने उनसे कभी कुछ नहीं कहा। इसके पीछे सिर्फ एक कारण था कि अपने रिश्तों का वो छीहा लेदर नहीं करना चाहते थे। आप क्या सोचते हैं इस बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताइएगा। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।